gumla में शादी की रस्म अभी पूरा भी नहीं हुआ था कि नवविवाहित सलोमी का शव शुक्रवार की सुबह डीएवी स्कूल के गेट के समीप से gumla थाना पुलिस ने बरामद किया है। सलोमी की ईंट पत्थर से कूचकर हत्या की गई है, जिसके बाद डीएवी स्कूल में रात्रि प्रहरी में तैनात सलोमी की पति दुर्गा बड़ाइक का जीजा जी ने पुलिस को घटना की सूचना दी और पुलिस ने शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए gumla सदर अस्पताल भेज दिया है। बताया जा रहा है कि मृतक सलोमी आंजन गांव की रहने वाली थी। सतपारा घट्टा निवासी दुर्गा बड़ाइक ने सलोमी को दो माह पहले ही शादी करने के लिए अपने घर ले आया था और दोनों एक साथ पति पत्नी की तरह रहते थे। ग्रामीणों व परिजनों की उपस्थिति में दुर्गा ने 27 अप्रैल दिन मंगलवार को शादी की थी। ग्रामीणों ने बताया कि मंगलवार को दोनों की शादी हुई थी। बुधवार को चौठरी और चुमावन का रस्म था, लेकिन बुधवार को ही दुर्गा अपने मां के साथ मारपीट की और मेहमान आए लोगों को घर से भागने के लिए कहा और वो स्वयं बुधवार को घर से निकल गया। ग्रामीणों के अनुसार बुधवार को दुर्गा का मानसिक स्थिति अच्छा नहीं लग रहा था। वहीं गुरुवार की सुबह नवविवाहित सलोमी भी घर से निकल गई। शुक्रवार की सुबह चंदाली स्थित डीएवी स्कूल के गेट से नवविवाहित सलोमी का शव नंग धड़ंग अवस्था में पुलिस ने बरामद किया। मृतक सलोमी की बहन सीमा ने अज्ञात लोगों के खिलाफ हत्या की प्राथमिकी दर्ज कराई है। पुलिस ने शव पोस्टमार्टम के बाद परिजनों को सौंप दिया। वहीं घटना के संबंध में पुलिस कुछ भी बताने से इनकार कर रही है। gumla से अजीत सोनी की रिपोर्ट।